नमस्कार मैं हूँ विज्वा और आप देख रही हैं फिल्मी बीट शशांग खेतान बॉलीवोट के एक ऐसे डिरेक्टर जिन में जबरदस्त संभावनाएं देखी जा रही हैं वो आज एक ऐसे डिरेक्टर के रूप में उधने हैं जिन्हें दर्शकों के टेस्ट का अच्छी तरह से अंदाजा हो चुका है उन्हें उनकी सुपर हिट फिल्म हम्टी शर्मा की दुल्हनिया के लिए जाना जाता है और अब धड़क के लिए पहचाना जाता है आईए आपको बताते हैं शशांग खेतान के अंसुने किस से हम्टी शर्मा की दुल्हनिया के डिरेक्टर शशांग की आज बॉलिवूड में एक खास पहचान है शशांग खेतान का जन्द कुलकता में हुआ था उनका पूरा बचपन मुंबई में बिता शशांग कभी भी फिल्म निर्देशक नहीं बनना चाहते थे क्योंकि उनका रुजान बचपन से ही क्रिकेट की ओर था लेकिन 17 साल की उम्र में उन्होंने फिल्मी दुनिया में आने का प्लैन बनाया शशांग हेता ने अपनी शुरुवाती पढ़ाई मुंबई से कम्प्रीट की उन्होंने फिल्म में अपना करियर बनाने के लिए सुभाश गई का विशलिंग वुड्स फिल्म कॉलेज को जोईन किया यहां उन्होंने निर्देशन से जुड़ी कई तरह की तकनीक को अच्छी तरह से सीखा उन्होंने अपनी पढ़ाई के दौरान ही शेरवानी कहां है फिल्म निर्देशित की थी लेकिन फिल्म कुछ खास नहीं चली और बुरी तरह फ्लॉप सावित हुई विशलिंग वुट्स इंस्टिटूट से पढ़ाई खत्म होने के बाद शशांक ने निर्देशक सुभाश गई को उनके फिल्म ब्लैक और वाइट में बदोर सहायक निर्देशक असस्ट किया उसके बाद उन्होंने बदोर फिल्म निर्देशक हिंदी सिनेमा में करन जोहर निर्मित फिल्म हम्टी शर्मा की दुलहनिया निर्देशित की इस फिल्म में लीट रूल में आलिया और वरुन नजर आये थे फिल्म बॉक्स ओफिस पर सुपर डुपर हिट हुई थी इसके बाद अब वो धड़क को लेकर चर्चा में है फिल्म धड़क का खयाल कैसे आया इस पर शशांक का कहना था कि उन्होंने जब सैराड देखी थी उसी वक्त थेजर से बहाराने के बाद उन्होंने सोच लिया था कि वो इस फिल्म का रीमेक करेंगे और उन्होंने ये बात करन जोहर को बता दी थी फिल्म को लेकर शशांक का कहना था कि वो नहीं चाहते कि जानवी की दुल्ला उनकी मा श्री देवी से की जाए उनका कहना था जब वो फिल्म रीमेक बनाने के बारे में सोच रहे थे तो उस वक्त उन्होंने ये नहीं सोचा था कि फिल्म में कौन से किरदार होंगे उनका कहना था कि इशान का नाम या जानवी का नाम उनके जहन में नहीं था वलकि इशान के साथ तो वो किसी और फिल्म की तैयारी कर रहे थे लेकिन ये एक संयोग ही था कि इस फिल्म में ये दोनों नजर आ रहे हैं उनका कहना है कि एक रीमेक बना ली और अब वो आगे रीमेक नहीं बनाएंगे आपको जान कर हैरानी होगी कि शशांक के फिल्म हम्टी शर्मा की दुलहनिया दिलवाले दुलहनिया ले जाएंगा का ट्रिब्यूट था शशांक ने 17 साल की उम्र में मनुलंजन की दुनिया में करियर बनाने का फैसला किया था साल 2017 में रिलीज हुई उनके फिल्म बद्री नात की दुलहनिया को सर्वश्वेष्ट ने देश्वक के लिए फिल्म फियर अव़ोड के लिए नॉमिनीस किया गया था वो एक रियालिटी शो डैंस दिवाने में माधुरी दिक्षित और तुशार कालिया के साथ जज के तौर पर भी नज़र आए एक इवेंट पर परनिती चोपना ने शशांक के एक ऐसे रास से परदा उठाया जो आखों के सामने गुजरा लेकिन किसी को इसका अंदाजा नहीं था बद्रिनाद की दुलनिया और हम्टी शर्मा की दुलनिया के बाद शशांक को ज्यादा तर डिरेक्टर के रूप में ही पहचाना जाता है लेकिन एक इवेंट में परिनिती ने एक मज़ेदार रास का खुलासा किया कि इशकजादे में शशांक एक्टर के रूप में भी नज़र आये थे शशांक के बारे में परिनिती ने कहा कि इशकजादे के टाइम से हुने पता था कि वो एक दिन काम्याबी हासल करेंगे हलाकि बहुत कम लोगों को उनकी ये अपेरेंस याद होगी फिल्म इशकजादे से अरजुन कपूर ने बॉलिवोड में अभिनेता के रोल में डिब्यू किया था महीं परिंती की भी ये दूसरी फिल्म थी इस फिल्म में शेशांक ने अरजुन के कजन का किरदार निभाया था ये श्राज बैनर की ये फिल्म 2012 में रिलीज हुई थी सुभाश गई की काडमी में अक्टिंग कोर्स में अडमिशन लेने के बावजूद डिरेक्टर कैसे बने इसके पीछे शशांक की एक अलग कहानी है उन्होंने कहा कि इस अकाडमी में हीरो बनने का सपना साकार करने के लिए उन्होंने अडमिशन लिया था लेकिन यहां अडमिशन के कुछ हरसे बाद अचानक उनकी रुच्री राइटिंग और डिरेक्शन में हो गई और घई साहब की अकैडमी की सबसे बड़ी खासियत यह थी यहां उन्हें अक्टिंग से लेकर डिरेक्शन की पूरी जानकारी दी गई वो राइटिंग और डिरेक्शन की क्लास में जाते थे तो ज़्यादा तर गेस्ट लेक्शुरार और अकैडमी की टीचर उन्हें आक्टिंग के बजाए डिरेक्शन की फील्ड में ही करियर बनाने की सलाह देते थे उनका कहना था कि कोर्स के दोरान जब उनको सुभाष जी के साथ यूवराज और ब्लाक और वाइट में बतार इंटरन काम करने का मौका मिला तो घरी साहब ने मुझे आक्टिंग छोड डिरेक्शन में जाने की सलाह दे थी फिर मैंने डिरेक्शन में करियर बनाने का फैसला क हंटी शर्मा की दिल्हनिया बनाने का आइडिया कैसे आया इस पर भी एक मज़ेदार कहानी है जो शेशांग बताते हैं सोर्सस की माने तो वो करीब 13 साल के थे जब उन्होंने पहली बार ये श्राज वैनर की दिलवाले दिल्हनिया ले जाएंगे देखी थी उनका कहना था कि इसके बाद उन्होंने इस फिल्म को बहुत बार देखा उनका कहना था कि हमारी फैमिली में जब भी फिल्मों की बात होती थी तो के आसिक की मुगले आजम का भी जिक्र हर साल हुआ करता था एक इंटर्वी में उन्होंने बताया कि जब उन्होंने दिल्वा जाएंगे हलाकि सशांक उस वक्त अक्टर बनना चाहते थे और सोचा कि करियर की शुरुआत रोमैंटिक फिल्म से करेंगे और बता और डिरेक्टर ही सही उन्होंने लव स्टोरी बनाई जो सुपर हिट रही तो ये थी सशांक की अनसुनी कहानिया इस वीडियो में फिलहाल नई